बात करते हैं दूसरी मूलभूत बुनाई की। दूसरी मूलभूत बुनाई है ट्विल बुनाई। इस बुनाई में वस्त्र की सतह पर तिरछी रेखाएँ प्रदर्शित होती हैं। ये रेखाएँ बाईं अथवा दाईं दिशा में मोटी अथवा पतली या दोनों हो सकती हैं। इसके अतिरिक्त इन तिरछी रेखाओं से भिन्न भिन्न नमूने भी बनाए जाते हैं। विभिन्न प्रकार की ट्विल बुनाइयाँ या ट्विल बुनाई के व्युत्पन्न निम्न प्रकार से हैं। पहली देखिए, पहली ट्विल बुनाई कहलाती है रेगुलर ट्विल बुनाई। इस बुनाई में नियमित अंतराल पर पतली अथवा मोटी रेखाएँ बनती हैं, जिससे ताने तथा बाने दोनों की रेखाएँ बराबर बनती हैं। पहला चित्र देखिए, चार गुणा चार पे दो अप दो डाउन से है। देखिए किस प्रकार से ये बुनाई बनाई जाती है। पहली पंक्ति, ताने की पहली पंक्ति जब बनाने प्रारंभ करते हैं तो पहले निशान के दाईं तरफ वाला खाली छोड़ के फिर इसके ऊपर वाले बाने के धागे से ये बुनाई बनाई गई है। देखिए अब टू अप टू डाउन किस प्रकार से बनाया इसको हमने। फिर दूसरी पंक्ति में टू अप टू डाउन किस प्रकार से बनाया, एक छोड़ते हुए। तीसरी पंक्ति में फिर से एक छोड़ा, कहाँ से एक छोड़ा है, जहाँ से इसके पूर्व वाली पंक्ति प्रारंभ हुई थी। देखें चित्र किस प्रकार से इस चित्र को बनाया गया है। इसको और समझेंगे। दूसरा चित्र देखिए, छः गुणा छः पे थ्री अप थ्री डाउन के मैनर से है। थ्री अप मतलब ताने का धागा तीन बार तीन बाने के धागे के ऊपर से गया, और थ्री डाउन का मतलब वही ताने का धागा तीन बाने के धागों के नीचे से चला गया। दूसरी पंक्ति में देखिए, इसको हमने क्रॉस लगाना, खाली खानों में क्रॉस लगाना कहाँ से प्रारंभ किया है देखिए आप, ठीक है। तो ये वाला हिस्सा हमने खाली छोड़ा, फिर इसके ऊपर से वापस वही थ्री अप थ्री डाउन का मैनर लिया है। तो थ्री डाउन कैसे हुआ यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक, यहाँ पे एक, और यही यहाँ पे नीचे आ जाइए आप, नीचे एक, ठीक है ना। इसी प्रकार से अगली पंक्ति में देखिए, जहाँ से ये दूसरी पंक्ति प्रारंभ हुई थी इसके बगल में ये वाला खाली छोड़ा और फिर हमने थ्री अप थ्री डाउन बनाया। अगली पंक्ति देखिए, ये वाला हिस्सा खाली छोड़ा और आगे हमने थ्री अप थ्री डाउन बनाया। इसी प्रकार से ये छः गुणा छः के ऊपर थ्री अप थ्री डाउन की रेगुलर ट्विल बुनाई बनकर तैयार हुई। दिखाई दे रही है इसमें तिरछी रेखाएं, देखिए तिरछी दिखाई रेखाएं बाएं कोने से दाहिनी तरफ जाती हुई दिखाई दे रही हैं ताने की धारियाँ। यदि इसमें ताने के धागे और बाने के धागे अलग-अलग कलर के होंगे, अलग-अलग रंग के हमने लिए होंगे, तो वस्त्र पे तिरछी रेखाएं साफ दिखाई देंगी। इस बुनाई के अन्य उदाहरण भी हम बना सकते हैं। आप लोग अपनी कॉपी में बना के देखना। आठ गुणा आठ पे फोर अप फोर डाउन से, दस गुणा दस पे पाँच अप पाँच डाउन से, बारह गुणा बारह पे छः अप छः डाउन से बना के देखना। या चौदह गुणा चौदह पे सात अप सात डाउन से बना सकते हो। आठ सोलह गुणा सोलह पे आठ अप आठ डाउन से भी बनाए जाते जा सकते हैं ये। लेकिन हम यहाँ पे फ्लोट की संख्या कम रखते हैं जिससे वस्त्र की मजबूती बनी रहे, बरकरार रहे। इसलिए छः अप छः डाउन से ज़्यादा की हम फ्लोट साइज नहीं बनाते हैं। फ्लोट का मतलब होता है वो धागा तैरता है। देखिए यहाँ पे इस चित्र में छः गुणा छः वाले में ये ताने का धागा तीन बाने के धागों के ऊपर से गया है, इसका मतलब ये फ्लोट कर रहा है, तैर रहा है। तो इस प्रकार से लंबे फ्लोट होंगे तो वस्त्र मजबूत नहीं बनेगा। ठीक है, अब देखिए आप दूसरी बुनाई देखते हैं अपन, इर्रेगुलर twill weave. इर्रेगुलर का मतलब ये जो रेखाओं की मोटाई और ताने के धागों की रेखा की रेखा जो जितनी मोटी थी उतनी ही बाने के धागों की रेखा भी मोटी थी। देखिए यहाँ पे आप दिख रहा है छः गुणा छः पे जब हम नियमित या रेगुलर ट्विल बुनाई हमने बनाई थी। इर्रेगुलर में ये जो साइज़ होती है मोटी एवं पतली दोनों होती हैं। अगर ताने की रे, रेखा या तिरछी धारी जो है वो मोटी होगी तो बाने की हम पतली कर लेंगे, या बाने की मोटी होगी तो ताने की पतली कर लेंगे। इस चित्र को देखिए, बनाने का तरीका ट्विल बुनाई का यही है। जहाँ से हमने प्रारंभ किया था वहाँ से उसके बगल का एक एक हिस्सा खाली छोड़ के फिर उसके ऊपर से प्रारंभ करते हैं। यहाँ भी देखिए वही किया गया है, ठीक है। इस चित्र में भी देखिए, यहाँ से फिर अगली पंक्ति यहाँ से, अगली पंक्ति यहाँ से, अगली पंक्ति यहाँ से, देख रहे हैं आप, इस प्रकार से ही ये काम करता है। अब यहाँ देखिए, पहला चित्र देख तीन गुणा थ्री पे टू अप वन डाउन से बनाया है हमने। दूसरा चित्र चार गुणा चार पे थ्री अप वन डाउन से बनाया है। और तीसरा चित्र छः गुणा छः पे फोर अप टू डाउन से हमने इसको बनाया है। तरीका बनाने का वही है, केवल अंतर क्या आ जाएगा धारियों की मोटाई में। अगर ताने की धारी मोटी है, जैसे यहाँ पे देखो, ये इतनी मोटी ये ताने के धागे की धारी है, जबकि बाने के धागे की धारी हुई ये दिखाई दे रही है आपको। अब हम अगले व्युत्पन्न की ऊपर चलते हैं। अगला व्युत्पन्न है दाईं ट्विल। ट्विल बुनाई में जब रेखाएँ दाईं दिशा में जाती दिखाई देती हैं तो वो वह बुनाई दाईं ट्विल कहलाती हैं। जैसे अभी हमने ऊपर देखा रेगुलर और इर्रेगुलर ट्विल में ये रेखाएँ दाईं तरफ जाती हुई दिखाई दे रही हैं। और जब ये रेखाएँ उल्टी दिशा में चलेंगी, मतलब बाएँ बाएँ तरफ चलेंगी, तो ये बुनाई लेफ्ट हैंड ट्विल कहलाएगी। देखिए अब इस चित्र में दिखाई दे रही, इस चित्र में आप देखो ये जो रेखाएँ हैं, ये जो धारियाँ हैं, इनकी दिशा देखिए, अब उलट गई ना ये दिशा, ऐसे ये वाली दिशा देखिए आप, उल्टी दिशा में जा रही है। तो जब ये इस तरह से धारियाँ चलेंगी वस्त्र में, मतलब दाहिने निचले कोने से प्रारंभ होंगी ये रेखाएँ, ये बुनाइयाँ दाएँ तरफ से प्रारंभ होती हैं। यहाँ से इस जगह से प्रारंभ करेंगे हम, यहाँ से प्रारंभ करेंगे, इसके बगल वाला खाली छोड़ा, फिर यहाँ से शुरू करी, इसके बगल वाला खाली छोड़ा, ये वाला, फिर इसके ऊपर से शुरू करी। तो इस प्रकार जब हम इस बुनाई को बनाना प्रारंभ करेंगे तो ये जो रेखाएँ होंगी, ये जो ट्विल बुनाई की जो खास बात होती है, तिरछी रेखाएँ, ये अब बाईं तरफ चलती हुई दिखाई दे रही हैं, ऐसे ये दिखाई दे रही हैं आपको। अच्छा, ये रेखा ताने की है और ये वाली है, ये ये बाने की रेखा, ये वाली, ठीक है। तो ये चार हमने ट्विल बुनाई के व्युत्पन्न जाने, रेगुलर, इर्रेगुलर और लेफ्ट हैंड ट्विल और राइट हैंड ट्विल, ठीक है। अगले व्युत्पन्न अगली क्लास में हम समझेंगे।